Hey guys, welcome to Devbhoomi Career Point. आशा करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, काफ़ी अच्छी आपकी स्टडी चल रही होगी। आने वाला जो आपका एग्ज़ाम है आर ओ ए आर ओ प्रारंभिक परीक्षा, इसके लिए भी आप जी तोड़ मेहनत कर रहे होंगे, रिवीजन में संलग्न होंगे और साथ ही टेस्ट सीरीज भी लगा रहे होंगे। तो करते रहिए दोस्तों, एग्जाम से दो दिन पहले तक ये रूटीन आप फॉलो अप कीजिए, पुराने पेपर देखिए, मॉक टेस्ट और फुल लेंथ प्रैक्टिस सेट्स लगाते रहिए। और साथ ही देखिए इसके जो एडमिट कार्ड हैं वो भी आज आयोग ने रिलीज कर दिए हैं, उसका लिंक मैं टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा। बाकी देखिए जिन लोगों को लंबे समय से इंतजार था, 12th पास जो भी हमारे कैंडिडेट थे उत्तराखंड के, उनके लिए भी आज एक अच्छी वैकेंसी यूके ट्रिपल एस सी ने जारी कर दी है। तो सीधे चलते हैं वैकेंसी पे। तो ये है भैया आज का नोटिफिकेशन यूके ट्रिपल एस सी का, और इसमें आपके 236 पदों पर, इंटरमीडिएट पदों पर भर्ती आ चुकी है भाई, जिसमें हमारे पोस्ट हैं परिवहन आरक्षी यानी कि प्रवर्तन सिपाही जिसको कहा जाता है, इसके अलावा आबकारी सिपाही और उप आबकारी निरीक्षक, ये बहुत अच्छी पोस्ट है भैया, ठीक है। आबकारी निरीक्षक यानी कि इंस्पेक्टर है, अभी उप है तो मतलब बोल सकते हैं कि सब इंस्पेक्टर है आबकारी में। एंड इसके अलावा hostel manager grade three, and इसके अलावा हाउस कीपर गृहमाता के दो पद है इसमें। तो ये भैया विज्ञापन का पूरा लेखा जोखा, विज्ञापन प्रकाशन जो है आज हुआ है, और इसको अप्लाई करने का जो डेट दी गई है, जो लिंक इसका एक्टिव होगा वो 11 दिसंबर को होगा, और आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं 31 दिसंबर तक, ठीक है, यानी कि 20 दिन। पहली बार यूके ट्रिपल एस सी ने भी यूके पी एस सी को फॉलो किया भाई, देख सकते हैं आप, केवल 20 दिन दिए जाएंगे इस बार आपको फॉर्म भरने के लिए। उसके बाद आप 4 जनवरी से लेकर 8 जनवरी तक इसका फॉर्म का करेक्शन कर सकते हैं। और लिखित परीक्षा का अनुमान भी बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, 31 जनवरी 2024, ठीक है, यानी कि ये अभी अनुमानित तिथि है, यानी कि टेंटेटिव डेट है, अभी ये कंफर्म तो नहीं है, बट मेरे को लगता नहीं, हो सकता है एग्जाम आपका जनवरी में ही हो जाए, ठीक है। तो आप लोग मेहनत करना शुरू कर दो भाई, जिसका भी एग्जाम है, फिजिकल वगैरह भी इसमें आपका होगा तो थोड़ा आपको एक्सरसाइज वगैरह भी करनी पड़ेगी। तो सबसे पहले आ जाता है परिवहन आरक्षी या जिसको प्रवर्तन सिपाही कहा जाता है, 118 इसमें पोस्ट है, जिसमें आप देख सकते हैं जनरल की 56 है, ई डब्ल्यू एस की 11 है, ओ बी सी की 20 है, एस टी की इसमें 4 है और एस सी की 27 सीटें हैं, ठीक है। इसके अलावा देखिए इसमें आपका, हालांकि परिवहन आरक्षी देखिए इसमें आपका फिजिकल मांगा जाता है, बट यहाँ पर 5 वैकेंसी ऐसी हैं जो कि आपकी दिव्यांग यानी कि फिजिकली जो कैंडिडेट है, चैलेंज कैंडिडेट है, उनके लिए भी रखी गई है, ठीक है। अब ये आपका कोड आपको देखना होगा, L C double A V और ए वी क्या होता है, ये लास्ट में दिया गया है, इस बार चार्ट दिया गया है, ठीक है। तो इस चार्ट में आप देख सकते हैं, देखिए तो जो हमारा ये अभी ऊपर वैकेंसी में हम देख रहे थे तो उसमें एल वी पी बी था, देखिए कम दृष्टि वाले को इसमें लिया जाएगा। और साथ ही जो मैं बोल रहा हूँ ए एच डी वगैरह था आपका, ये एसिड अटैक वाला था इसमें, देखिए उनको भी मौका मिलेगा इसमें, ठीक है। तो ये आप चेक कर लेना लास्ट में नोटिफिकेशन के जो पी एस कैंडिडेट है वो इसको चेक कर लेंगे, ओके। बाकी यार ग्रेड 3 की जॉब होती है, लेवल 3, ओके। और जो प्रारंभिक सैलरी आपकी रहेगी वही लगभग, अ, पच्चीस से तीस हज़ार के बीच में आपकी स्टार्टिंग सैलरी इसमें रहती है, लगभग तीस हज़ार रहेगी। आयु सीमा ठीक ठाक है, अट्ठारह से तीस वर्ष तक की इसमें आयु सीमा रखी गई है, जो कि एक अच्छी बात है। एंड क्वालिफिकेशन की बात करते हैं, देखिए आपका 12th पास होना चाहिए आपका, ठीक है। बाकी आपका देखिए इसमें हाइट मांगी गई है, सामान्य अनुसूचित जाति पिछड़ी जाति के जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर है, अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए 160 है और महिला अभ्यर्थियों के लिए 155 सेंटीमीटर है, ठीक है। बाकी पुरुष अभ्यर्थियों के लिए सीना बाई 78 होगा, फुलाने पर 83 होना चाहिए। शारीरिक दक्षता परीक्षा भी है इसमें, पुरुष और महिला अभ्यर्थियों के लिए दौड़ है, पुरुषों के लिए 1500 मीटर दौड़ होगी, 6 मिनट में पूरा करना है, और महिलाओं के लिए 400 मीटर की दौड़ होगी जो कि 1 मिनट 35 सेकंड में पूरा करना है। पुरुष, पुरुष जो अभ्यर्थी हैं इनके लिए चिन अप होगा और महिला अभ्यर्थियों के लिए रस्सी कूद होगी। पुरुष अभ्यर्थी को 6 बार चिन अप करना पड़ेगा, ठीक है, और महिलाओं को 1 मिनट में 55 बार रस्सी कूद करनी है। बाकी यहाँ पे नोट दिया गया, देखिए परिवहन आरक्षी के पदों हेतु शारीरिक मापजोख और दक्षता परीक्षा निर्धारित मानकों के अनुसार की जाएगी और ये अहरकारी प्रकृति की होगी। यानी कि जो हमारे देखिए ध्यान से समझिएगा, जो आपका प्रवर्तन सिपाही या परिवहन आरक्षी है, इसमें जो फिजिकल एग्जाम होगा आपका वो केवल क्वालिफाइंग नेचर का होगा, ठीक है, यानी कि इसमें जो मेरिट बनेगी रिटर्न के आधार पर बनेगी। और बाकी दूसरी जो पोस्ट है आबकारी सिपाही की, इसमें टोटल 100 पोस्ट है आपके। इसमें एससी की 4 है, एसटी की 3 है, ओबीसी की 1 सीट है, ईडब्ल्यूएस की 20 सीट है और जनरल की 72 सीटें हैं। इसमें भी सेम है, ग्रेड पे लेवल 3 की पोस्ट है। एज लिमिट 18 से 35 साल, इसमें 5 साल ज़्यादा है। बाकी अपर एज में रिलैक्सेशन मिलेगा भाई S C, S T, O B C, इनको सभी को 5 साल का एक्सटेंशन दिया जाएगा, ठीक है। क्वालिफिकेशन इसमें भी सेम है, आपके 12th पास होना चाहिए। और इसमें जो शारीरिक माप है देखिए पुरुष अभ्यर्थियों के लिए, तो पर्वतीय क्षेत्र को छोड़कर पिछड़े और अनुसूचित जाति के अभ्यर्थियों के लिए इसमें सीने की माप 78 और 5 सेंटीमीटर तो फुलाव हर जगह चाहिए। पर्वतीय क्षेत्र और अनुसूचित जनजाति वालों के लिए 76 और 5 सेंटीमीटर का फुलाव है। हाइट की बात करते हैं तो पर्वतीय क्षेत्र को छोड़कर जो हमारे मैदानी भाग के सामान्य पिछड़ी और अनुसूचित जाति के अभ्यर्थी हैं उनके लिए एक सौ सड़सठ दशमलव छः सेंटीमीटर चाहिए। पर्वतीय क्षेत्र के अभ्यर्थियों के लिए हाइट एक सौ बासठ दशमलव छः और उत्तराखंड के अनुसूचित जनजाति यानी कि ट्राइबल जो हमारे हैं, हमारे ट्राइब्स हैं, उनके लिए 160 सेंटीमीटर है। महिला अभ्यर्थियों के लिए भी सेम देखिए, जनरल महिलाएं जो हमारी प्लेन की पिछड़ी और अनुसूचित जाति की उनके लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर है। पर्वतीय क्षेत्र की महिलाओं के लिए एक सौ सैंतालीस है और पर्वतीय क्षेत्र की या उत्तराखंड की जो अनुसूचित जनजाति यानी कि वही एसटी वाली महिलाएं हैं, शेड्यूल्ड ट्राइब, उनके लिए एक सौ सैंतालीस है। देखिए महिलाओं का न्यूनतम वजन 45 किलोग्राम होना चाहिए, यहाँ पे दिया गया है, ये इंपॉर्टेंट होते हैं। इसमें देखिए जो शारीरिक परीक्षा है तो इसमें जो पुरुष अभ्यर्थियों के लिए देखिए आपकी दौड़ है और यहाँ पे नंबर दिए गए हैं। आप अगर 30 मिनट में करते हैं चार दशमलव आठ किलोमीटर की दौड़ तो 12 अंक मिलेंगे, 21 मिनट में करेंगे तो 20 पूरे मिलेंगे। महिलाओं के लिए दौड़ जो है भाई 200 मीटर है, बावन सेकंड, पचास सेकंड, अलग अलग मानकों पे अलग अलग नंबर मिलेंगे आपको। यानी कि इसमें देखिए साठ नंबर का आपका फिजिकल है, ठीक है। पुरुषों के लिए देखिए बीस नंबर की दौड़ है, बीस नंबर की लॉन्ग जंप है, बीस नंबर का क्रिकेट बॉल थ्रो है। महिलाओं के लिए भी बीस नंबर की दौड़ है, बीस की लॉन्ग जंप है, बीस का क्रिकेट बॉल थ्रो है। यानी कि इसमें आपका सिक्सटी नंबर का, देखिए ध्यान रखेंगे, सिक्सटी नंबर का आपका फिजिकल एग्जाम होगा जिसके मार्क्स ऐड होंगे, ठीक है। ऊपर तो आपका प्रवर्तन सिपाही में क्वालिफाइंग है, लेकिन यहाँ पर फिजिकली एफिशिएंसी जो टेस्ट है उसमें आपके नंबर जुड़ेंगे। साठ नंबर का फिजिकल होगा, यहाँ पे देख लीजिए आप, साफ बोला गया है। तो आपका आबकारी सिपाही के लिए आपकी शारीरिक माप जोख की दक्षता परीक्षा साठ अंकों की होगी। साठ अंकों में से आप जितने लाएंगे फिर सौ नंबर का इसका पेपर होगा, ठीक है। एक सौ साठ पे मेरिट बनेगी आबकारी के लिए। इसके बाद तीसरी जो पोस्ट है वो है भाई उप आबकारी निरीक्षक। ये सबसे अच्छी पोस्ट है, हालांकि पद इसमें कम है, फोर्टीन ही पोस्ट है। एससी की तीन है, एसटी की एक है, ओबीसी की एक है, ईडब्ल्यूएस की एक है और जनरल की आठ है। ये पोस्ट तो अच्छी है भाई, उप आबकारी निरीक्षक, ठीक है। और इसमें आपका लेवल पाँच है, देखिए अब अट्ठाईस सौ का इसमें ग्रेड पे हो जाएगा आपका। एंड एज लिमिट भी अच्छी है इसमें, इक्कीस से बयालीस साल है। और इसमें भी देखिए क्वालिफिकेशन, एक आबकारी का मतलब आप ऐसा ही बन रहे हैं सब इंस्पेक्टर और केवल 12th पास में, इससे अच्छा क्या हो सकता है बताइए। जबकि सब इंस्पेक्टर बनने के लिए कम से कम ग्रेजुएशन चाहिए, बट 12th पास में आपको ये मौका मिल रहा है। इसमें भी सेम जो क्राइटेरिया है वही रहेगा, देखिए हाइट वगैरह का जो ऊपर आबकारी सिपाही में है, और ऐसे सीने की माप का क्राइटेरिया भी सेम है आबकारी सिपाही की तरह। शारीरिक वजन महिला अभ्यर्थियों का भी इसमें पैंतालीस किलो होना चाहिए, ठीक है। तीसरी जो अगली जो पोस्ट है ये है हॉस्टल मैनेजर ग्रेड थ्री, दो पद हैं। और ये हमारा हॉस्टल मैनेजर कहाँ पे अपॉइंटेड होंगे, गोविंद बल्लभ पंत कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय पंतनगर, वहाँ पे ये पोस्ट है। अठारह से बयालीस साल एज है, लेवल तीन की पोस्ट है, ग्रुप सी जो क्लरिकल है उसी के बराबर पोस्ट है। 12th के साथ एक वर्ष का छात्रावास का रखरखाव या कारबा अनुभव या मैथ्स के लेखा का अनुभव होना चाहिए इसमें, ठीक है। इंटर के साथ साथ एक साल का इसमें एक्सपीरियंस भी चाहिए भैया, या कैटरिंग में आपका डिप्लोमा प्रमाण पत्र इसमें होना चाहिए। वांछनीय है वो, अनिवार्य तो नहीं है लेकिन वांछनीय अगर हो तो, ठीक है। अगला है देखिए पोस्ट हमारा गृह माता हाउस कीपर महिला। तो ये केवल महिलाओं के लिए पद होंगे, जनरल की दो पोस्ट हैं, लेवल चार की पोस्ट है भाई, इक्कीस से बयालीस साल इसमें भी एज है। एंड इंटरमीडिएट परीक्षा होनी चाहिए और किसी संगठन या प्रतिष्ठित नर्सिंग होम में हाउस कीपर के रूप में दो वर्ष का अनुभव होना चाहिए इसमें, ठीक है। इसमें आपका सभी पे, सभी जितने भी पोस्ट आए इसमें सौ अंकों का एक पेपर होगा जिसमें आपकी बीस नंबर की हिंदी होगी, चालीस नंबर का उत्तराखंड जीके होगा, चालीस का जीएस और रीजनिंग होगी, ठीक है। पुराना पैटर्न जो है हमारा यूके ट्रिपल एस सी का, ग्रुप सी का, उसी पैटर्न पे आपका पेपर होने वाला है, ठीक है। बाकी एज लिमिट वगैरह की बात कर ली, अब सीधा आ जाता है दोस्तों इसकी जो फीस होगी वो कितनी होगी। तो फीस है इसमें जनरल की तीन सौ रुपये और उत्तराखंड एस सी, एस टी और ई डब्ल्यू एस के लिए डेढ़ सौ रुपये, उत्तराखंड के दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए एक सौ पचास और उत्तराखंड के अनाथ बच्चों के लिए जीरो फीस है और जनरल ओबीसी के लिए तीन सौ है, ठीक है, ओबीसी के लिए भी तीन सौ है, ठीक है। बाकी चीज़ें कॉमन है, हर जिस जो भी नया फॉर्म आता है उसमें जो भी बातें होती हैं वही इसमें भी डिस्कस की गई हैं। तो ये है भैया अच्छा आपका मौका है यहाँ पे आबकारी सिपाही, प्रवर्तन सिपाही और आबकारी उपनिरीक्षक बनने का। तो भैया मेहनत करेंगे तो सफलता मिलेगी, अभी से जुट जाइए और इसके लिए जो फिजिकल क्राइटेरिया है उसके लिए काम करना शुरू कर दो विथ स्टडी। स्टडी का भी बना लो भैया। इसमें भी आपका दोस्तों उत्तराखंड आपको पढ़ना है, हिंदी पढ़ना है और सामान्य अध्ययन पढ़ना है। उसके अलावा ग्रुप सी के जितने पेपर यूके ट्रिपल एस सी ने अभी तक करा दिए उनका अवलोकन करो, मॉक टेस्ट और फुल लेंथ practice set शुरू कर दो, ठीक है। बस यही है ग्रुप सी के लिए वन डे एग्जाम में यही फॉर्मूला है भाई, जितने पेपर लगाओगे उतना फ़ायदा मिलता है। प्रैक्टिस सेट लगाओ, पुराने पेपर लगाओ, मॉक टेस्ट लगाओ और यही रूटीन दोहराते रहो। और जिन्होंने अभी तक शुरुआत नहीं किया उनको तो एक बार सिलेबस खत्म करना ही होगा, थोड़ा हिंदी पढ़नी होगी, उत्तराखंड पढ़ना पड़ेगा और जीएस भी पढ़ना पड़ेगा, यानी कि जो बेसिक कॉन्सेप्ट है उनको तो क्लियर करने ही पड़ेंगे इन तीनों सब्जेक्ट के, ठीक है। बाकी हिंदी का सिलेबस ये नीचे दिया हुआ है, इतने टॉपिक से आपके क्वेश्चन बनेंगे। फिर से इसमें देखिए आपका जनसंचार वाला टॉपिक भी है, पत्र लेखन भी है, अलंकार भी है, हिंदी कंप्यूटिंग फॉन्ट और पेज लेआउट भी है और पद्य खंड भी और गद्य खंड भी है। इसके लिए आप दोस्तों एक हमारी बुक आती है सामान्य हिंदी कवि परिचय वाली, उसको आप ले लीजिएगा, बहुत हेल्पफुल रहेगी वो, ठीक है। और बाकी देखिए हिंदी और उत्तराखंड के लिए कोर्स है तो कॉम्बो कोर्स भी आप ले सकते हैं एप्लीकेशन स्टोर से। बाकी जल्दी ही टेस्ट सीरीज भी इसकी जो एग्जाम डेट आएगी, एग्जाम डेट कंफर्म हो जाएगी तो उससे लगभग पच्चीस तीस दिन पहले इसकी टेस्ट सीरीज शुरू कर देंगे, ठीक है। बाकी अभी देखिए इकतीस दिसंबर को फिलहाल तो एग्जाम है, वी पी डी ओ नया वाला जो फॉर्म है, अब वो कंफर्मेशन आयोग से कब तक आता है देखिए, ठीक है। तो उसकी मेहनत भी आप लोग करते रहिए क्योंकि इकतीस दिसंबर आयोग ने दिया तो हो सकता है इकतीस को ही पेपर हो, हालांकि थोड़ा चांस मेरे को कम लग रहा है उसका, बट फिर भी आपको वही डेट लेकर चलना चाहिए जो टेंटेटिव डेट है, मे बी फिक्स भी हो सकती है, ओके। बाकी इस विज्ञप्ति को लेकर अगर आपके कोई भी डाउट हो, क्वेरीज हो या कोई भी फीडबैक हो, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। बाकी आपको मैं जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट सेशन में, तब तक आप लोग अच्छे से स्टडी कीजिएगा। और भाई जिन लोगों का आर ओ आर ओ का एग्जाम है उनके लिए भाई ये टेस्ट सीरीज चल रही है एप्लीकेशन स्टोर पे, अभी तक भी इनरोल नहीं किया तो कर लीजिए, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। So guys thank you for watching, जल्दी मुलाकात होगी। जय हिंद, जय देवभूमि।